प्रदेश सरकारद्वारा करोनाम हमारी के चलते शिक्षन संस्थानों को बंद रखने के फैसले के बाब जूद नीजी स्कूलों ने अभिभापकों को फीस जमा करवाने के लिए दबाब बनाना शुरू कर दिया है। अभिभापक संका एक प्रतिनी धिमंडल ADC शिमला अपूरु वदेव गंसे मिला और उन्हें वस्तु स्थिती से अवगत करवाया। अभिभापक मंच के पताधिकारियों का कहना है कि नीजी स्कूलों ने कोरोना महमारी के सदौर में अचानक फीस वृद्धी करके अभिभापकों पर अतिरिक्त बोज ताल दिया है। यही नहीं गत वर्ष की तरह इस वर्ष भी अभि तक स्कूलों में एक भी क्लास नहीं लग पाई है। बाब जूदिस के नीजी स्कूल अभिभापकों से बड़ी हुई फीस जमा करवाने के साथ ही सभी तरह के चार्जीज भी जमा करवाने के लिए दबाब बना रहे हैं। उन्होंने ग्यापन के माध्यम से नीजी स्कूलों की सलूट पर लगाम लगाये जाने की मान की है करोना महामारी से हर इंसान पूरा विच्छ भूज रहा है और लोगों की आर्टिक जो आए हैं आर्टिक बिल्कुल मंदी में चलेंगे हैं लोगों का अपना जीना दूबर हो गया है Aunty मैं आप इस तरह प्रेट को कि इस तरह क्या बलते कि चीश का बोज़ लाव सकते हैं यह उकित रही है पेरेंट्स ऐसुशेशन शिमला से हमारा कह एक ऐसुशेशन बना है जितने भी शिमला के अंदर प्रैवेट स्कूल है उसके अंदर हमने ऐसुशेशन बनाया है हमारा पिछली बारी कोरोना के दोरान 2020 में परदेश कार हिमाचल परदेश शिक्षा मंतरी शिरी गोईंसिल ठाकूर जी को हमने ग्यापन सौंपा था शिरी जैरम ठाकूर जी को हमने स्वेम एस्टेशन ने बात की थी कि भी इस करोना महामारी में अभी भावको को जितने भी हिमाचल परदेश में प्राइबेट स्कूल है सबी को स्कूल फीस के बार लक्षेशन दी जाए एन्युल चार्जी स्कूल बहुत ले रहा है बलब स्कूल ने खुला लूट मचा रखी है प्राइबिट स्कूलों ने तो इस बारी भी सबी स्कूलों को फुल फीस का मैसीज आया है कि पूरी फीस जमा करी आप उन्हें फर या पन सोबने के लिए तो हमारी परदेश सरकार के मुख्या मतरीजी से और शिक्षा मतरीजी से निवेदंद रहेगा कि बही सबी स्कूलों की फीस माफ की जाए प्राइबिट स्कूलों की अगर ये बादारी सी तरह चलता रहा तो लोग को सक्ते में आ जाएगे